दोस्तों नमस्कार, पॉलिटिक्स शॉलिटिक्स में बहुत बहुत स्वागत है। न्यूज़ रूम से आपके साथ फिर खिदमत में हम लोग हाजिर हैं। बात कुछ ऐसी है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा, अब भारत जोड़ो 2.0 कह लो यात्रा को या न्याय यात्रा कह लो, एक ही बात है। ये पहुंच चुकी है उत्तर प्रदेश, एक ऐसे राज्य में जहां से सबसे ज़्यादा प्रधानमंत्री इस देश को मिले हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि यात्रा तो पहुंच गई उत्तर प्रदेश, राहुल गांधी कहां तक पहुंचे हैं और यात्रा का जो असर है वो कहां तक पहुंचा है। मेरे साथ रिजवान हैं, मेरे साथ शिव हैं और आ, हमारे और भी सहयोगी हमारे साथ बने हुए हैं, बात करेंगे, ऋषभ है हमारे साथ। लेकिन राहुल गांधी को लेकर के रिजवान, लग क्या रहा है, क्या इस बार की यात्रा उतनी तगड़ी हो पाएगी या पिछली बार की तरह जूं से रेंगते रह जाएंगे और यात्रा पूरी निकल जाएगी, फाइनेंस पूरा लगेगा, वीआईपी पूरा बनेगा लेकिन वोट नहीं डलेगा?
देखिए विकास, मैं बताऊं, पिछली बार की यात्रा फिर भी बेटर थी। पिछली बार जब यात्रा हुई थी तो, तो राहुल गांधी की इमेज बहुत अच्छी चमकी थी, मतलब एज़ कंपेयर टू अगर हम इस बार से कंपेयर करें तो भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो है इस बार कुछ नहीं, फ्लॉप जा रही है अभी तक तो। और जैसे ही मणिपुर से आई है, कभी छत्तीसगढ़ पहुंच रहे हैं राहुल गांधी, मतलब कंटिन्यूटी नहीं है, मतलब ना ही मीडिया कवरेज है।
अच्छा, इस बार तो उतनी मीडिया कवरेज भी नहीं है ना।
और एक पहले क्या था, पहले बिल्कुल रास्ता उनका फिक्स था, अब की बार क्या हो रहा है, कभी कभी मणिपुर में दिखाई देते हैं, कभी छत्तीसगढ़ पहुंच जाते हैं, कभी छत्तीसगढ़ के बाद महाराष्ट्र पहुंच जाते हैं, कभी कहीं कभी कहीं। लेकिन पहले जो यात्रा हुई थी उसमें एक लय थी, मतलब अगर आज यहाँ है तो कल यहाँ होंगे, फिक्स था उनका।
हम्म
अभी क्या है, दो तीन बार शेड्यूल बदल चुका है, यूपी का शेड्यूल बदल गया।
शेड्यूल में एक बार जब राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा था तब इन्होंने एक बात कही थी कि 22 तारीख को इनसे पूछा गया कि 22 तारीख को आप कहाँ रहेंगे, तो इन्होंने बोला कि मेरी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के अनुसार जो शेड्यूल होगा मैं वहाँ रहूँगा।
हाँ।
तो क्या तब भगवान राम के लिए शेड्यूल नहीं बदल सकते तो, और अब अपने आप ही बदल रहे हैं इनके शेड्यूल?
जब राम के लिए शेड्यूल नहीं बदला, लेकिन जब नीतीश कुमार ने पलटी मार के एनडीए का दामन थामा था बिहार में, जब आपको याद होगा, तो उस समय शेड्यूल बदल गया, मतलब नीतीश कुमार राम से बड़े हो गए इनके लिए।
खेला जो
ये अपने आप में बड़ी दिलचस्प बात है विकास भाई।
भैया देखो, कांग्रेस पार्टी जिस हिसाब से चल रही है, हमें लगता है कि 2024 के इलेक्शन है, शिवजी आपके पास आते हैं, अब हम इलेक्शन आने वाले हैं, राहुल गांधी अपनी इमेज को चमकाने में लगे हों। पिछली बार हार के बाद इन्होंने जो है अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, इस बार क्या देश की नागरिकता से इस्तीफा देंगे क्या?
नहीं, ऐसा तो नहीं है कि अगर कोई इंसान हारता है तो कि वो कर लड़ता नहीं है, एक चींटी है। आपने ये कहावत भी सुनी होगी कि वो नहीं नहीं सुनिए सुनिए कि सुनिए पहले मुझे सुन लीजिए कि एक चींटी होती है, गिर गिर के और चढ़ती जाती है, गिर गिर के चढ़ती जाती है, लेकिन कोशिश करती रहती है।
चलिए आप मुझे ये बताइए, ठीक है,
तो वो भी एक अपनी कोशिश में है। जैसे रिजवान सर ने कहा कि जो यात्रा पहले जो उनको ज़्यादा पब्लिक देखने को मिल रही थी उनकी यात्रा में, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। इस बार क्या था कि
दूसरी बात ये है ना कि वो पैदल चल नहीं रहे वो
पे, पैदल पैदल दूसरी चीज़ क्या है कि उन्होंने ना एक पहले ही दिन 22 तारीख को जो ऋषभ सर ने कहा था कि जो है आ, क्या हम जो है दूसरी जगह होंगे जैसा हमारा शेड्यूल होगा, लेकिन इस देश में ना सबसे बड़ी हमेशा हर चीज़ पर शेड्यूल पर हमेशा सबसे बड़ी आस्था भारी पड़ी है।
हाँ, जो शेड्यूल होगा।
और उस दिन जो दो बाईस बाईस जनवरी बाईस जनवरी थी ना, बाईस जनवरी को एक भव्य राम मंदिर का उद्घाटन था, तो इसीलिए उनकी जो यात्रा पर एक आस्था बहुत भारी पड़ गई।
बिल्कुल भाई बे मुझे तो लग रहा है राहुल गांधी के फैन भी हैं, लेकिन ठस्से में निकल के थोड़ा सा <laughs> 22 तारीख वाली बात ला दी। ऋषभ, क्या लगता है पिछली बार जिस तरीके से राहुल गांधी ने इस्तीफा दे दिया था, कांग्रेस चुनाव हार गई थी तो अपने पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया, तमाम चीज़ें इस बार भी बहुत कुछ हो रहा है, खड़गे जी को कह रहे हैं कि भैया नाम के लिए बना दिया गया, हार की जिम्मेदारी थोप दी जाएगी। कुल मिलाकर के भारत जोड़ो यात्रा क्या सेंधमारी कर पाएगी? बीजेपी के जो वोट बैंक है उसमें थोड़ा सा सेंधमारी कर पाएगी, या राज्यों में भी क्या कुछ फर्क पड़ पाएगा राहुल गांधी की इस नई इमेज से?
देखिए, आपने बात की खड़गे जी की, तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि खड़गे जी जो हैं कहीं ना कहीं मुझे लगता है कांग्रेस को डुबाने का काम कर रहे हैं। <laughs> सर तो डुबाने का काम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी बीते दिन पहले एक इनका एक बयान आया था जिसमें जो वॉलंटियर्स होते हैं, जो नीचे काम करते हैं किसी पार्टी के साथ जुड़कर, छोटे कार्यकर्ता, लेकिन सबसे बड़ा योगदान पार्टी को बनाने में उनका होता है क्योंकि वो ज़मीनी स्तर पर बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, चाहे वो चुनाव हो या वैसे भी वो पार्टी के साथ लगे रहते हैं, पार्टी को प्रमोट करते हैं।
छोटे कार्यकर्ता सतत आए
लेकिन खड़गे जी का तो यही कहना था कि एक वॉलंटियर को आप कुत्ते की तरह ट्रीट करो।
तो वो तो वीडियो में भी देख लिया।
वीडियो में आपने देखा होगा। उसके बाद तुरंत राहुल गांधी का एक वीडियो जो है वो भी सामने आया, वो न्याय यात्रा में कुत्ते को
हाँ
कुत्ते को खिला रहे थे, फिर वो तुरंत उन्होंने उसको दे दिया था, कार्यकर्ता को दे दिया।
बिस्कुट खिला रहे हैं, कुत्ते ने नहीं खाया तो उन्होंने अपने कार्यकर्ता को दे दिया। लेकिन और न्याय यात्रा की मैं बात करूं तो जिस तरह से राहुल गांधी ने न्याय यात्रा को पब्लिसिटी देने के लिए तरह तरह के उपाय किए, यहाँ तक कि जो जिस बस में वो चल रहे हैं उस बस का उन्होंने टिकट भी रख दिया था, उस बस का
हाँ हाँ
हाँ बिल्कुल रख दिया था हमने तो।
टिकट रख दिया था कि आप टिकट लीजिए और राहुल गांधी से, हाँ
हमने स्टोरी भी करी है इस
अरे हमने जिंदा खबर करी है भाई इस पे कि वो न्याय यात्रा में आप आओ उनके साथ बैठो।
और रा, हाँ और राहुल राहुल गांधी से मिलिए। लेकिन उसी के बाद अभी ये भी है कि देखिए दिखा दिखता कुछ और है और दिखाते कुछ और है। एक वीडियो भी अभी वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर जिसमें राहुल गांधी एक जिप्सी में बैठे हुए हैं, लेकिन आगे पीछे उनके कोई भी नजर नहीं आ रहा।
अकेले सोलो।
हाँ, तो जब से वो वीडियो सामने आई उसे देखने के बाद लगा कि कुछ ना, ये जो दिखाया जा रहा है ये सिर्फ कांग्रेस जो दिखा रही है वो सिर्फ एक भ्रमित करने के लिए दिखा रही है, लेकिन रियलिटी जो है असल में वो कहीं ना कहीं लोग आज के दौर में सोशल मीडिया पर लाई देते हैं, आई जाती हैं चीज़ें सामने।
जो जो गाड़ी पे चलने की बात है ऋषभ, गाड़ी पर चलने वाली बात है कि इस बार राहुल गांधी गाड़ी पर चल रहे हैं। रिजवान, इस बारे में मैं आपसे ज़रा जानना जानना चाहूँगा क्योंकि आप इन चीज़ों को बहुत डीपली फॉलो करते हो।
गाड़ी पे क्यों चला जा रहा है यार? मतलब पिछली बार आपने पूरी पैदल करके नाप दी यात्रा, इस बार आपको गाड़ी पर चलना पड़ रहा है, आप अपनी यात्रा का रूट छोटा कर लेते। एक सवाल और मेरे मन में है कि क्या ये इस वजह से कर रहे हैं कि भैया गाड़ी पर चलेंगे तो चुनाव से पहले तक यात्रा कंप्लीट हो जाएगी, अब पैदल चलने निकलेंगे पता लगा आधे रास्ते पे चुनाव आ गए।
दूसरा मुझे तो ये लगता है कहीं ना कहीं कि बीजेपी के जो लोग हैं उनका भी डर सताता है, क्योंकि अमूमन ये भी देखा गया काफ़ी सारी ऐसी वीडियो भी निकल कर सामने आई है, राहुल गांधी की रैली जिधर निकलती है उधर बीजेपी के समर्थक पहुंच जाते हैं, उनके कार्यकर्ता पहुंच जाते हैं, पीएम मोदी जी के नारे लगाने लगते हैं।
लो बताओ, रंग में भंग। लो बताओ
देखा होगा आपने बीजेपी के समर्थकों के बीच में राहुल गांधी अकेले बस से उतर के मतलब।
ना, ये तो ये तो मानना पड़ेगा भाई, राहुल गांधी घबराते नहीं है भाई, समर्थक कोई भी हो, लेकिन कुछ भी रंग में भंग डाला जा रहा है।
लेकिन आज की मैं खबर और बताता हूँ कि आपको चंदौली के अंदर जो है उनकी आज मणिपुर से चली थी यात्रा जो है चंदौली में आज से आ चुकी है, लेकिन पता है सत्रह अट्ठारह तारीख को भदोही में उनका रैली रुकने का वो था, लेकिन भदोही में जिस इंटर कॉलेज में वो रुकना चाहते थे उस इंटर कॉलेज में उन्हें परमिशन नहीं मिली है।
मिली इसी
लो बताओ,
और अब क्या है कि खेतों के अंदर टेंट लगाए जा रहे हैं जिसमें राहुल गांधी जो है रात में स्टे करेंगे।
वजह से
बताओ, ये विपक्ष का हाल है यहाँ।
स्थिति खराब है। देखो विकास, आपने जैसा कहा कि अब की बार कार में मतलब बस में चल रहे हैं, लग्जरी बस में चल रहे हैं, और वजह यही है इसकी बार पैदल नहीं चल रहे हैं, हैं पैदल नहीं चल रहे हैं, तो इसकी सबसे बड़ा वजह यही है कि लोग उनके साथ जुड़ जुड़ाव महसूस नहीं कर पा रहे हैं।
चुनाव चुनाव आ गए पीछे।
पहले राहुल गांधी पैदल थे तो कोई आम आम लोग भी जैसे गांव देहात के निकल के जहाँ से उनकी यात्रा निकलती थी तो वो चले जाते थे, तो उनको लगता था कि हाँ हम इसमें शामिल हैं, जैसे भीड़ में शामिल होने हम इसमें शामिल हो गए,
हम्म, हाँ
और यूपी पहुंच
हम इसमें शामिल हो गए ना।
ऐसा ऐसा है ना, नहीं ऐसा क्या था कि पहले ना शुरू शुरू में कोई चीज़ नहीं आती है ना तो उसका क्रेज होता है लोगों के अंदर।
जवाब है शिव कुमार जी के पास जवाब है।
अब धीरे धीरे करके नहीं, नहीं दूसरी है, इसीलिए तो उसका क्रेज कम हो गया, क्योंकि पहली वाली न्याय यात्रा से पहले कौन सी यात्रा थी, पद यात्रा थी, उससे कुछ ज़्यादा हासिल नहीं हुआ तो लोगों ने सोच लिया कि इससे भी कुछ होने वाला नहीं है।
तो पुरानी हो गई, ये तो दूसरी है यार।
और दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ मैं आपको क्लियर नहीं, मैं आपको क्लियर कर दूं कि आपने पिछली बार बोला कि राहुल गांधी के फैन है, लेकिन मैं एक पत्रकार हूं और मैं किसी का फैन नहीं हूं, ये क्लियर है मेरा बात।
हमारा एक मिनट बताओ, चलो ठीक है, मान लिया भैया तुम राहुल गांधी के फैन नहीं हो, लेकिन ये जो देश है ना अपना, यहाँ बीस बीस सीजन बिग बॉस के हो जाते हैं, वो पुराना नहीं होता। राहुल गांधी की यात्रा कैसे दूसरे सीजन में ही पुरानी हो गई,
नहीं तो पुरानी नहीं होगी तो फिर भैया पहले वाली जनता कहाँ उनकी यात्रा में, मुझे ये बता दीजिए।
मैं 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 बता देता हूँ इसकी बड़ी क्या है कि जब राहुल गांधी की पहली यात्रा हुई थी वो साउथ से शुरू होकर जम्मू कश्मीर में आई थी, और साउथ जो है हमेशा कांग्रेस के लिए एक अच्छा गढ़ माना जाता है, इसीलिए जब शुरुआत जब वो साउथ से हुई थी उनकी तो लाखों की संख्या में, हज़ारों की संख्या में उनके साथ उनके समर्थक थे।
ये बताएंगे। चलो इसीलिए शायद वहां से शुरुआत भी करी है।
राहुल गांधी खुद वायनाड से सांसद हैं, ये भी बड़ी बात है, और पिछली बार वो अमेठी से सांसद ही हार गए थे, वायनाड से जीत ली थी, इसीलिए दो दो जगह से बड़ा था।
हम्म, इसीलिए इसीलिए दो जगह से भरा था उन्होंने।
अब की बार भी कयास लगाए जा रहे हैं कि राहुल गांधी जो है, हम्म, तो बड़ी वजह यही है, बड़ी वजह यही है
नहीं, एक चीज तो माननी पड़ेगी आपको, क्योंकि
नहीं एक मिनट, मौका मिलेगा, पूरा मौका मिलेगा।
कि इस समय भीड़ की जो हम बात कर रहे हैं, भीड़ की बात कर रहे हैं तो राहुल गांधी की वहाँ पे फैन फॉलोइंग ज़्यादा है अगर हम उत्तर भारत के उसमें बात करते हैं तो। और नहीं नहीं पुरानी नहीं हुई है।
तो पुरानी नहीं हुई है, मतलब क्रेज खत्म नहीं हुआ।
पुरानी का मतलब क्या है कि पहले साउथ टू नीचे से ऊपर आ रहे थे, अब दाएं से बाएं जा रहे हैं।
ठीक है शिव कुमार जी,
हैं। दूसरी बात कि उत्तर प्रदेश में राहुल गांधी की यात्रा का एंटर करना अपने आप में महत्वपूर्ण है, क्योंकि सभी जानते हैं कि अस्सी लोकसभा सीटें देता है, सबसे महत्वपूर्ण जिला है, सबसे महत्वपूर्ण सूबा है।
लेकिन उत्तर प्रदेश में आके,
बा ये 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 भी राजनीतिक गलियारों में ये बात भी कही जाती है कि भैया लखनऊ का रास्ता दिल्ली से होके जाता है, दिल्ली का रास्ता लखनऊ से ही होके हुए जाता है,
दिल्ली का रास्ता लखनऊ से होके जाता है।
उत्तर प्रदेश में आके सपा की नाव पे सवार होना चाह रहे हैं,
हैं। हाँ, तो और बड़ी बात यह है कि सपा से खटपट है, अभी तक सीट शेयरिंग का फॉर्मूला नहीं हुआ। सपा ने कह दिया भाई हम ग्यारह सीट देंगे, लेकिन कोई औपचारिक बात नहीं हुई। जो उनके अध्यक्ष हैं, कांग्रेस अध्यक्ष, वो कह रहे हैं अभी तक बात चल रही है, राहुल गांधी कोई स्टेटमेंट नहीं दे रहे।
लेकिन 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 बार बार गलती भी तो वही दोहराते हैं राहुल गांधी। आ, आपने देखा होगा विधानसभा चुनाव में अखिलेश यादव की नाव में फिर एक बार फिर से सवार हुए थे, लेकिन उसमें खामियाजा भुगतना पड़ा था। समाजवादी
यूपी के दो लड़के, यूपी के दो लड़के
नहीं, मुझे मुझे लगता
नहीं नहीं,
दो यूपी के
सामने आए थे,
ये ये
दो लड़के सामने
यूपी के
सुनिए, वो
आए थे,
यूपी के दो लड़के सामने आए थे।
यूपी के दो लड़के, हर इंसान कुछ करने के लिए बार बार प्रयास करता रहता है।
तो गलती कोई करता है बार बार,
कब तक प्रयास करेंगे, कब तक
अरे
एक ही गलती बार बार गलती से सीखा जाता है, एक ही गलती बार बार दोहराई नहीं जाती।
हारेंगे? <laughs> ना प्रयास करते ही रहेंगे क्या?
नहीं नहीं, प्रयास करना चाहिए, प्रयास करना चाहिए।
देखिए शिव कुमार जी, मुझे लगता है ना इतने प्रयासों में राहुल गांधी अपना पॉलिटिकल करियर जरूर खत्म कर लेंगे।
नहीं तो पॉलिटिकल नहीं नहीं, नहीं पॉलिटिकल करियर कौन खत्म कर रहा है?
अब थोड़ा अब थोड़ा
अगर क्या बीजेपी खत्म कर रही है? मैं ऐसा नहीं मानता, खुद उनकी पार्टी वाले लोग खत्म कर रहे हैं।
नहीं, अब हाँ तो पार्टी में उनसे ऊपर कौन है?
अरे भाई इतना, अरे विपक्ष का इतना बड़ा ब्रांड है, विपक्ष का इतना बड़ा आदमी है राहुल गांधी, उसको हल्के में मत लेना।
हम्म
लेकिन क्या है, कौन खत्म करता है? उनकी पार्टी वाले, उनकी पार्टी वाले।
हम्म
कम, अब ये देखो ग्लोबल नेता के टक्कर पर नहीं नहीं सुनिए, अरे नहीं कर पार्टी का, सुनिए, यही तो है कि कांग्रेस को छोड़ छोड़ के बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, तो यही तो खोखलापन हो जा रहा है।
फिर प्रभु एक आध नाम भी बता दो, पार्टी वाले बता ही रहे हो तो एक आध नाम बता दो, मात्र एक, सिर्फ एक।
वो जो दिग्गज नेता थे वो बीजेपी में शामिल हो गए।
कुछ तो कमी रही होगी, कुछ तो वजह रही होगी, यूं ही कोई बेवफा नहीं होता। शिव कुमार जी, अगर पार्टी छोड़ के लोग जा रहे हैं तो उसके पीछे भी कुछ वजह होगी।
नहीं, लेकिन हाँ एक बात,
अभी मैंने महाराष्ट्र के एक पूर्व मुख्यमंत्री जी थे, कल उनकी बाइट देखी, वो भी अभी कांग्रेस छोड़ के बीजेपी में आए, अभी पूजा करके उन्होंने वो लिया है।
लेकिन हाँ इस देश में एक बात कह दूं, अगर कोई नहीं नहीं अगर कोई एक बात मैं क्लियर कर दूं, अगर फिलहाल हाल ही में, फिलहाल या अभी हाल ही की बात की जाए, आ, दो साल आगे दो चार दो साल पीछे की, अगर कोई मोदी जी से कंपेयर करे तो कंपेयर नहीं कर सकता, क्योंकि वो ग्लोबल नेता है।
यहाँ मोदी जी की बात ही नहीं कर रहे।
नहीं, नहीं अगर ये सोचा जाए तो
चलिए भारत जोड़ो यात्रा के साथ अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा जो है दोस्तों वो आ गई है उत्तर प्रदेश में। और जैसा कि रिजवान ने भाई पुराना पॉलिटिक्स का जो कहा जाता है कि दिल्ली का रास्ता लखनऊ से होते हुए गुजरता है, तो लखनऊ आ गए हैं, फिलहाल दिल्ली जा पाएंगे पता नहीं, लेकिन यहाँ पर
गलती कर बैठे हैं कांग्रेस के नाव में सवार
ऋषभ भाई कह रहे गलती कर बैठे
ठीक है भैया गलती कर बैठे तो कोई बात नहीं, तभी तो लोग नहीं जुड़ रहे।
कर बैठे हैं इस बार भी।
अब ज़रा इंडिया अलायंस की बात हो जाए, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने जब ये अपनी यात्रा शुरू करी थी तब इंडिया अलायंस मजबूत था, कह सकते हैं मजबूत था, लेकिन उसके बाद जो है क्या हुआ, नीतीश कुमार ने सारा गेम पलट दिया।
बहुत मजबूत।
उसके बाद बाकी दलों भी, बाकी दल भी अनबन करने लगे।
क्या कहते आरएलडी जयंत जयंत चौधरी ने भी एनडीए में जाने की घोषणा कर दी है।
लो बताओ,
जब जब भारत जोड़ो यात्रा न्याय यात्रा शुरू हुई थी उस समय से लेके आज तक दो बड़े इंडिया के घटक दल इंडिया से अलग होके बीजेपी के पाले में जा चुके हैं आज तक।
यह नाम ले सीधा जयंत चौधरी और नीतीश कुमार।
जब हाँ, जयंत चौधरी और नीतीश कुमार दो बड़े।
तो मतलब एक बड़ी चोट पहुंची है अलायंस को भी, अभी इस अलायंस से अलग होके ये अपनी
अच्छा, ये इसी कारण, यही एक कारण है कि राहुल गांधी यात्रा की जो यात्रा है उसने यूपी में ठहरने का समय को अपना कम किया है। पहले वो ज़्यादा दिन ठहरने वाले थे, अब सात आठ दिन में ही निपटा के निकल जाएंगे।
ना, मुझे तो ये लग रहा है समय यूपी में ठहरने का ही नहीं कम हो रहा है, मुझे तो ये भी लग रहा है कि जो यात्रा का रूट था वो भी कहीं छोटा ना हो जाए।
लेकिन राहुल गांधी ने एक बड़ी गलती की है इस वक्त।
हाँ बताओ,
आ, अब उनके जो एक पुराने नेता थे जो तकरीबन उनके साथ बहुत समय से जुड़े हुए थे, आचार्य प्रमोद कृष्णम, उनको निकाल कर
हम्म।
उनको निकाला गया है उनको या क्या, उनका केस तो समझाओ पहले थोड़ा सा।
मैं बताता हूँ,
नहीं, मैं कहीं कहीं मैं पढ़ रहा था कि
मैं बता देता हूँ उनका, नहीं, प्रमोद कृष्णम का बता देता हूँ। दरअसल प्रमोद कृष्णम जो है, हाँ, मैं बताता हूँ प्रमोद कृष्णम का क्या मामला है।
प्रमोद कृष्णम के साथ क्या हुआ, क्या भैया अंदर की बात है,
दरअसल प्रमोद कृष्णम जो है वो धर्मगुरु हैं और कल्कि धाम के पीठाधीश्वर हैं। ये कल्कि धाम जो है संभल में पड़ता है, हैं। और प्रमोद कृष्णम उन कुछ चुनिंदा नेता में से हैं, थे, मतलब तो अब तो खैर कांग्रेस से निकले, जो नहीं बड़ा चेहरा तो थे ही थे, हैं, जो क्या है, जो अपनी पार्टी की आलोचना खुले मंच से करते थे, ये बड़ी बात है।
कांग्रेस के, कांग्रेस के जो बड़ा चेहरा माने जाते,
वो अपनी पार्टी के, चाहे वो राहुल गांधी हो चाहे वो सोनिया गांधी हो, किसी से किसी से नहीं डरते।
ये बड़ी बात है।
क्या कहा जाता है कांग्रेस में भाई अगर इनके खिलाफ बोल दोगे तो एक्शन हो जाएगा, लेकिन ये काम यहाँ परिवार के खिलाफ, मतलब खिलाफ नहीं कहेंगे, जो बात सही थी वो सही को सही कह लेते थे,
हम्म, हाई कमान के खिलाफ आलोचना करना
लेकिन एक संत होने के नाते पीएम मोदी का गुणगान कर दिया तो
गलत को गलत कहते थे। हम्म।
तो इसमें गलत क्या कर
पार्टी।
तो भाई
दिया भैया?
पीएम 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 मोदी
पीएम सबके हैं
तो एक चीज बताइए,
भैया
कि पीएम एक पार्टी के हैं?
एक चीज बताइए ऋषभ भाई, मैंने क्या बोला सबसे पहले कि आस्था हमेशा भारी पड़ी है इस देश में और भारी पड़ेगी भी अभी भी।
एक धर्मगुरु होने के नाते अगर धर्मगुरु होने के नाते अगर वो अपने मठ पे किसी को आमंत्रित करते हैं तो उसमें गलत क्या है भाई, उसमें क्या गलत है?
वाह, उसमें गलत क्या है, गलत क्या है वो? और मैं तो ये कहता हूँ एक प्रधानमंत्री को एक
लेकिन ये चीज़ तो कांग्रेस नहीं समझती ना, ये चीज़ कांग्रेस नहीं समझती।
कांग्रेस तो प्रमोद कृष्णम है, मैं कहीं सुन रहा था, प्रमोद कृष्णम ने खुले मंच से कहा था कि कुछ लोग कांग्रेस के कुछ लोग, मैं कोट अन कोट कर रहा हूँ, कुछ कांग्रेस के लोग जो हैं वो राम के विरोधी हैं, और उन्होंने उनका जो इशारा था वो जाहिर सी बात है नेतृत्व के पास था, परिवार के परिवार के पास था, इसीलिए उनको छः साल के लिए पार्टी से निष्कासित कर दिया है।
वो मुझे तो इतना समझ आ रहा है कि वो एक परिवार के खिलाफ,
अब आचार्य प्रमोद कृष्णम जो हैं अब वो बिल्कुल मतलब बंधनों से टूट गए हैं। हालांकि बड़े नेता थे, बिल्कुल आज भी बड़े नेता हैं, वो एक बात अलग है, कांग्रेस में नहीं है। और प्रियंका गांधी के सलाहकार रहे हैं, प्रियंका गांधी के सलाहकार हैं।
मुझे लगता है कांग्रेस के
बात प्रियंका गांधी की आ गई तो बहुत अटकलें लगाई जा रही हैं कि प्रियंका गांधी जो हैं अब अपनी माँ की जगह रायबरेली से चुनाव लड़ेंग लड़ेंगी।
चुनाव लड़ेंगे भैया और हम्म, पारिवारिक सीट कह सकते हैं भैया, परंपरा ही चली आ रही है।
परंपरागत सीट रही है, जब और जब उन्होंने पारिवारिक पारिवारिक भैया हाँ उनके क्या कहते हैं जो इंदिरा गांधी के हस्बैंड थे फिरोज गांधी, वहाँ से चुनाव लड़े, क्या कहते हैं, इंदिरा गांधी वहाँ से चुनाव लड़ी, एक बार हालांकि हार गई थी, राजनारायण ने उनको हरा दिया था उस समय जब देश में इमरजेंसी लगी थी, ये वही सीट थी रायबरेली की।
हम्म।
उसके बाद साल उन्नीस सौ निन्यानवे से सोनिया गांधी वहाँ से लगातार सांसद बनी हुई हैं। तो अब उन्होंने राजस्थान से पर्चा भर दिया, वो राज्यसभा जा रही हैं। अब अटकलों का बाजार गर्म है, गर्म क्या है, मतलब एक तरह से क्लियर है। उन्होंने अपने संदेश में भी कहा है कि जैसे आपने मेरा ख्याल रखा है वैसे आप मेरे परिवार का भी ख्याल रखेंगे। मतलब इशारा साफ है कि अब प्रियंका गांधी जो जिन्होंने आज तक चुनाव नहीं लड़ा है और वो पार्टी में महासचिव हैं, वो रायबरेली से चुनाव लड़ने जा रही हैं।
क्या क्या राजा का बेटा ही राजा बनेगा?
ये अपने आप में बड़ी बात है।
क्या दादा ने चुनाव लड़ा तो वहीं से पोता भी चुनाव लड़ेगा, पोता नहीं तो पोती चुनाव लड़ेगी। जो भी है, एक सीट को भैया एक लोकतांत्रिक
कहीं ना कहीं अपनी साख बचाने के लिए।
दो, सिर्फ, सिर्फ दो सीट थी, एक अमेठी थी और एक रायबरेली थी। ये दो परंपरागत सीट मानी जाती थी कांग्रेस की।
हम्म।
और पिछली बार राहुल गांधी अमे-, अमेठी हार चुके हैं, स्मृति ईरानी इसके सामने खड़-, उनके खड़ी हुई थी, स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को हरा दिया। अब सिर्फ एक रायबरेली सीट है, तभी वायनाड से सांसद बने हुए हैं।
जब भी वायनाड से बने हुए हैं।
तो अब यही तो प्रॉब्लम है ना कहीं ना
हाँ, तो इस बार भी सुना डबल खेलेंगे, डबल खेलेंगे इस बार भी।
हैं? जाहिर सी बात है, अगर, अगर, अगर मतलब क्या है उनका,
नहीं, आप अभी यही तो प्रॉब्लम है कांग्रेस की सबसे बड़ी कि हमेशा एक ही नाव में पैर क्यों रखते हैं? अरे दूसरा जिला भी देखिए, एक ही जिला पे क्यों लड़ते हैं?
ना ना, दो में ही तो लड़ रहे हैं भैया, राहुल गांधी दो सीटों से लड़ रहे हैं,
दो नहीं, मेरी बात सुनिए, जिस जिला से जिस
आप मान सकते हैं? पिछली बार एक सीट आई थी रायबरेली की, और सुनिए रायबरेली की सीट इसलिए भी आई थी क्योंकि वहाँ पे जो उनके सहयोगी दल है अपना कैंडिडेट ही खड़ा नहीं करते, समाजवादी पार्टी कैंडिडेट खड़ा नहीं करती वहाँ पे।
तो फिर जीत ही जाओगे, अकेले रेस में भागोगे तो जीतोगे।
एक ही जिला के लिए लेके चलोगे ना तो कहीं ना कहीं वो दिक्कत कर जाएगा। जिला दूसरे जिला को पावरफुल और ताकतवर बनाइए कि ताकि आने वाले समय पर हम वहां से लड़ जाए।
ये
बात ये है ना, जनाधार की बात है, कांग-, कांग्रेस का जनाधार खत्म होता जा रहा है दिन पे दिन।
हाँ, तो जनाधार कैसे उनके पक्ष में, यही तो दिक्कत है उसे। अरे उसको पुख्ता क्यों नहीं करते, उनको विश्वास में क्यों नहीं लेते?
ये बताओ, अरे शिव जी ये बताओ, चुनाव में दबाते क्या हो? नोटा दबाते हो क्या?
नहीं, मैं चुनाव में अभी तक क्या है कि मैंने
नहीं, नोटा वाला बटन फेवरेट होगा दी।
मे, मेरी बात सुनिए कि क्योंकि मत है ना, मत मैं अपने मत का अधिक जो मतदान करता हूँ जिसको, तो मैं ना तो किसी को बताता हूँ क्योंकि मेरा मत मैं किसी को दूं, और मैं किसी से कहता भी नहीं हूँ। जब मैं वोट डालता हूँ नीचे निगाह करके आता हूँ, कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि मैं किसको वोट डाल के आया हूँ।
अधिकार।
लोकसभा सीट की बात हो रही है
हाँ,
<laughs> ये, ये क्या?
भैया, लोकसभा सीट की बात हो रही है, जिले की बात ही नहीं हो रही, वो एक बात अलग है।
हाँ।
लेकिन अब देखिए ये बड़ी दिलचस्प बात होगी कि अगर प्रियंका गांधी पहली बार चुनाव मैदान में उतरती हैं तो अगर जीतती हैं या नहीं जीतती, ये बड़ी दिलचस्प बात है।
लेकिन मैं एक चीज़
बीजेपी ने पूरे जोर लगा रखे हैं कि उन
कांग्रेस की कांग्रेस की इस वक्त जो इमेज बनी हुई है पूरे भारत के अंदर, उसके अंदर कहीं ना कहीं सोशल मीडिया का भी अहम रोल रहा,
अहम, मैं तो कह रहा हूँ रोल ही
पूरा ही रोल है भैया इसमें।
क्योंकि कहीं ना कहीं देखिए एक इंसान के अंदर कह देते हैं ना कि पहले नज़रिया बना देते हैं कि हाँ ये गलत है, तो चाहे वो कितना भी सही कर ले, नहीं जी ये गलत है, तो कुछ ना कुछ सोशल मीडिया पे कुछ उनके बयान भी ऐसे आए जहां उन्होंने गलतियां की जो और तोड़ मरोड़ के भी दिखाए गए।
उसका है, और किसका रोल है? हम्म। लेकिन तोड़ मरोड़ के भी दिखाएगा, ये बात भी सच है, ये बात भी सच है।
तो सब, सबसे ज्यादा तो आलू डालो सोना
आलू सोना वाला वो
हाँ, तोड़ मरोड़ के भी
निकालो।
पूरा भाषण हटा करके वो क्लिप लगानी
दिखाए गए। पप्पू नाम की एक इमेज जो है उनकी वो सोशल मीडिया पे क्रिएट कर दी गई, बच, बच, मीम मीम में बच्चे बच्चे से पूछ लीजिए।
मीम पेज में, मीम मीम पेज।
नहीं तो ये शुरुआत के जो शब्द थे ये तो कहीं ना कहीं डिमोटिवेट करते हैं।
तो ये हम्म तो कहीं ना कहीं ये चीज़ जो है ना, इससे भी राहुल गांधी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बेकार ही नेता हैं या वो, कहीं ना कहीं इसमें एक सोशल मीडिया की भी अहम भूमिका रही है जिसने आज की यूथ के दिमाग में राहुल गांधी की इमेज ऐसी बना दी है जिसे राहुल गांधी बेहतर भी कर लेना तो फिर भी कहीं ना कहीं यूथ सोचती है कि नहीं यार ये ठीक नहीं किया इसने।
शुरुआत के जो शब्द आए थे तो
चलिए, बतौर पत्रकार मैं आप लोगों से अब एक सवाल पूछना चाहता हूँ, तीनों ही तीनों से। क्या राहुल गांधी अपने जीवन काल में, मैं जीवन काल की बात कर रहा हूँ, प्रधानमंत्री बन पाएंगे?
ये किसी ने नहीं देखा,
मेरे हिसाब से तो बन पाएंगे।
बन पाएंगे?
जीवन काल की अगर बात होगी, जीवन काल, क्योंकि जीवन नेताओं का बहुत मोटी चमड़ी होती है, सौ सौ साल तक जीते हैं नेता।
जीवन काल की बात करिए, जीवन काल की। हाँ, लेकिन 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 कांग्रेस के इस खास परिवार के नेताओं का जीवन काल नेहरू को छोड़ के इतना लंबा नहीं होता। चलो छोड़ो, आप बताइए।
देखिए, मैं तो यही कहूँगा कि जिस वक्त राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनाया जा रहा था वो बने नहीं, अब समय निकल गया है।
मनमोहन सिंह के टाइम पे जब ये टू जी स्कैम आया था,
अब अब समय निकल गया है, या बहुत लंबा समय लग जाएगा या फिर वो समय ही नहीं आएगा, क्योंकि जिस वक्त, जिस तरह से इस वक्त देश के अंदर माहौल है,
वन वन वन, अभी देखो फाइनल शिव जी कर देंगे। बताइए,
भविष्य किसी ने नहीं देखा है।
आप बताइए ना, आपको क्या लगता है बतौर पत्रकार, व्यक्तिगत तौर पर?
नहीं देखिए, नहीं नहीं माहौल को देखते हुए प्रयास हर इंसान का जारी रहता है कि हम ये करने की।
माहौल को देखते हुए
अरे प्रभु, हाँ या ना में बताइए यार।
ये तो सत्य है, कठिन परिश्रम कभी विफल नहीं होता।
नहीं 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 ये मैं नहीं बोल सकता क्योंकि मैंने रातों रात फिल्म स्टार लोग बनते देखे हैं, एलविश यादव रातों रात बन गया, तो मैं ये नहीं कह, नहीं ये नहीं कह सकता हूँ ना
तो मतलब हाँ है ना कि बन जाएंगे? लो, ना भी नहीं कर रहे हो, हाँ भी नहीं कर रहे हो।
ना मैं ना कहूँगा ना हाँ कहूँगा, क्योंकि भविष्य का किसी को पता नहीं है।
मैंने कहा था नोटा वाले हैं ये, ये नोटा वाले हैं।
मैं नोटा वाला नहीं हूँ, मैं नोटा वाला नहीं हूँ, मैं वोट का अधिक वोट भी करता हूँ।
राहुल गांधी को अगर मैं बता देता हूँ, राहुल राहुल गांधी को अगर प्रधानमंत्री बनना है तो सबसे पहले उनको अपनी सोशल मीडिया पर जो उनकी इमेज क्रिएट की गई है उसके उसको सुधारनी होगी, चाहे वो जैसे भी करके सुधारें, लेकिन उसे सुधारना ही होगा,
सुधारनी होगी, सुधारनी होगी।
भाई इमेज
तभी कुछ यूथ का दिमाग पलटेगा।
मैं बताता हूँ ऋषभ, भरसक प्रयास कर रहे हैं राहुल गांधी अपनी <laughs> अपनी सोशल मीडिया टीम को लेके, बहुत लंबी
वो उनको भी पता है भैया,
लेकिन बीजेपी
टीम का, क्योंकि क्योंकि हम तो इस फील्ड में हमको पता है बहुत लंबी टीम उनके पीछे काम करती है सोशल मीडिया की, लेकिन फिर भी वो इस ऐसी इससे पार नहीं पा पा रहे हैं। वो ऐसे दलदल में इस ऐसे दलदल में इस समय फंस चुके हैं,
वो कुश्ती में एक ही पहलवान जीतता है ना।
लेकिन बीजेपी का IT cell भारी पड़ जा रहा है,
हैं? बीजेपी वाले भाई साहब पता ना कहाँ से उनकी ऐसी बातें निकाल लाते हैं कि वो कहीं ना
हाँ, IT cell थोड़ा भारी है।
भारी पड़ जा रहा है।
कहीं वो जितना उभरने की कोशिश करते हैं ना, वो और उतना गर्त में चले जाते
नहीं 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 बी, जो बीजेपी का IT सेल है ना, वो गहरी रिसर्च में रहता है, गहरी रिसर्च, और इनके पास रिसर्चर पता नहीं थोड़े कमजोर पड़ जाते हैं,
अरे भैया,
हाँ, इनका IT cell कमजोर है।
हैं? कमजोर पड़ जाते हैं।
हैं। हो सकता है इनका IT cell कमजोर हो। खैर अब दूसरी बात पे आते हैं। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि भाई अब देखो राहुल गांधी उत्तर प्रदेश में तो घुस चुके हैं, एंटर कर चुके हैं। अब यहाँ पे कितनी, अब आठ जनसभाएं करने वाले हैं। वैसे टोटल मैं आपको बता दूं आठ जनसभाएं करेंगे, जिसमें से अमेठी और रायबरेली में भी उनकी जनसभा होगी। पिछले दो साल से अमेठी और
कहीं ना कहीं कमी एक भी रहती है कि चुनाव चुनाव के समय में यूपी याद आ गया।
क्या
चुनाव
अरे वो तो नेताओं की
पिछले दो, मैं बता रहा हूँ,
नहीं वो
आदत रहती है यार।
पिछले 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 दो साल में पहली बार अमेठी और रायबरेली जाएंगे।
तो है ही, लेकिन बीच बीच में भी। हाँ, बीच बीच में भी दौरे करते रहने चाहिए। अगर आपकी परंपरागत सीट भी है तो आपको फिर भी जाना चाहिए, लेकिन अगर आप चुनाव के टाइम में जाएंगे तो आज के टाइम में यूथ जो है वो बहुत एजुकेटेड हो चुकी है, वो सारे फंडे समझती है कि सिर्फ वोट की राजनीति करने के लिए।
अरे यूथ ही नहीं भैया, जो पहले यूथ था वो भी आजकल बहुत समझदार हैं, क्योंकि क्योंकि फेसबुक की अगर आप एनालिटिक्स पर नज़र डालोगे ना तो फेसबुक की जो ऑडियंस है, जो फेसबुक की जनता है, वो तीस से ऊपर साल की बहुत ज़्यादा जनता है, और जो यूथ है वो इंस्टाग्राम पे सारा के सारा हो चुका है।
पहले के टाइम में इतना
और फेसबुक, इंस्टाग्राम, इन सब पे जो मीम बनती हैं वो खैर तगड़ी हैं। अब पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स के इस एपिसोड को,
नहीं, ये ना एक नया यूथ आ रहा है, वो हम हमसे और आपसे अलग लेवल में बट गया है ना, अलग ही चला गया।
अरे वो अलग ही है, वो ए वो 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 एआई वाला है।
हाँ, वो अलग ही चला गया।
तो दोस्तों पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स का ये जो एपिसोड है आज का यहाँ समाप्त करते हैं। राहुल गांधी की ये जो यात्रा है 2.0 न्याय यात्रा, भारत जोड़ो न्याय यात्रा यूपी में एंटर कर चुकी है। आप लोग अपनी राय भी कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि यहाँ पर जो पत्रकारों के बीच में बात होती है, हो सकता है आपके अंदर उससे तगड़ी कोई बात हो, तो वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में वहाँ पर भर दो, वो सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है।
और कमेंट कर और कमेंट करके ये भी बताना कि हम अगला जो इस टाइप का प्रोग्राम लेके आए वो किस मुद्दे पर देखना चाहें।
कुछ कह रहे हैं ऋषभ? किस मुद्दे पर हो, किस मुद्दे पर हो, और, और बिल्कुल ये भी कमेंट करके बताना।
पॉलिटिक्स का प्रोग्राम।
और जो सवाल मैंने अपने साथी पत्रकारों से किया था वो मैं आपसे चलते चलते पूछना चाहता हूँ कि राहुल गांधी अपने जीवन काल में इस देश के प्रधानमंत्री बन पाएंगे या नहीं। ठीक है, तमाम अपडेट्स के लिए, तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए आर्य न्यूज़ के साथ। पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स प्रोग्राम आपके लिए रोज़ लेके आते हैं, तब तक के लिए बने रहिए, सब्सक्राइब जरूर कर देना चैनल को।